नमस्कार दोस्तों, आज सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखी कहानी मृतक भोज। चलिए कहानी शुरू करते हैं। सेठ रामनाथ ने रोगशैया पर पड़े पड़े निराशापूर्ण दृष्टि से अपनी स्त्री सुशीला की ओर देखकर कहा, मैं बड़ा अभागा हूँ शीला, मेरे साथ तुम्हें सदैव ही दुख भोगना पड़ा। जब घर में कुछ न था तो रात दिन गृहस्थी के धंधों और बच्चों के लिए मरती थीं। जब जरा कुछ संभला और तुम्हारे आराम करने के दिन आए तो यूँ छोड़े चला जा रहा हूँ। आज तक मुझे आशा थी, पर आज वो आशा टूट गई। देखो शीला, रो मत, संसार में सभी मरते हैं, कोई दो साल आगे, कोई दो साल पीछे। अब वो गृहस्थी का भार तुम्हारे ऊपर है। मैंने रुपये नहीं छोड़े, लेकिन जो कुछ है उससे तुम्हारा जीवन किसी तरह कट जाएगा। ये राजा क्यों रो रहा है? सुशीला ने आँसू पोंछकर कहा, जिद्दी हो गया है और क्या। आज सवेरे से रट लगाए हुए है कि मैं लूँगा, पचास रुपए से कम में आएगी मोटर। सेठ जी को इधर कुछ दिनों से दोनों बालकों पर बहुत स्नेह हो गया था। बोले, तो मंगा दो ना एक, बेचारा कब से रो रहा है। क्या क्या अरमान दिल में थे, सब धूल में मिल गए। रानी के लिए बिलायती गुड़िया भी मंगा दो, दूसरों के खिलौने देखकर तरसती रहती है। जिस धन को प्राणों से भी प्रिय समझा, वो अंत को डॉक्टरों ने खाया। बच्चे मुझे क्या याद करेंगे कि बाप था। अब आगे बाप ने तो धन को लड़के लड़की से प्रिय समझा, कभी पैसे की चीज भी लाकर नहीं दी। अंतिम समय जब संसार की असारता कठोर सत्य बनकर आँखों के सामने खड़ी हो जाती है, तो जो कुछ ना किया उसका खेद और जो कुछ किया उस पर पश्चाताप मन को उदार और निष्कपट बना देता है। सुशीला ने राजा को बुलाया और उसे छाती से लगाकर रोने लगी। वो मात्र स्नेह जो पति की कृपणता से भीतर ही भीतर तड़प कर रह जाता था, इस समय जैसे खौल उठा। लेकिन मोटर के लिए रुपये कहाँ से आते? सेठ जी ने पूछा, मोटर लोगे बेटा? अपनी अम्मा से रुपये लेकर भैया के साथ चले जाओ, खूब अच्छी मोटर लाना। राजा ने माता के आँसू और पिता का ये स्नेह देखा तो उसका बाल हट जैसे पिघल गया। बोला, अभी नहीं लूँगा। सेठ जी ने पूछा, क्यों? जब आप अच्छे हो जाएँगे तब लूँगा। सेठ जी फूट फूट कर रोने लगे। तीसरे दिन सेठ रामनाथ का देहांत हो गया। धनी के जीने से दुख बहुतों को होता है, सुख थोड़ों को। उनके मरने से दुख थोड़ों को होता है और सुख बहुतों को। महाब्राह्मणों की मंडली अलग सुखी है, पंडित जी अलग खुश हैं और शायद बिरादरी के लोग भी प्रसन्न हैं, इसलिए कि एक बराबर का आदमी कम हुआ, दिल से एक कांटा दूर हुआ। और पट्टीदारों का तो पूछना ही क्या, अब वो पुरानी कसर निकालेंगे। हृदय को शीतल करने का ऐसा अवसर बहुत दिनों के बाद मिला है।
आज पांचवा दिन है, वो विशाल भवन सूना पड़ा है। लड़के न रोते हैं, न हँसते हैं, मन मारे माँ के पास बैठे हैं और विधवा भविष्य की अपार चिंताओं के भार से दबी हुई निर्जीव सी पड़ी है। घर में जो रुपये बच रहे थे, वो दाह क्रिया की भेंट हो गए। भगवान कैसे बेड़ा पार लगेगा? किसी ने द्वार पर आकर आवाज़ दी। महरी ने आकर सेठ धनीराम के आने की सूचना दी। दोनों बालक बाहर दौड़े। सुशीला का मन भी एक क्षण के लिए हरा हो गया। सेठ धनीराम बिरादरी के सरपंच थे। अबला का क्षुब्ध हृदय सेठ जी की इस कृपा से पुलकित हो उठा। आखिर बिरादरी के मुखिया हैं। ये लोग अनाथों की खोज खबर ना लें तो कौन ले? धन्य हैं ये पुण्यात्मा लोग जो मुसीबत में दीनों की रक्षा करते हैं। ये सोचती हुई सुशीला घूंघट निकाले बरोठे में आकर खड़ी हो गई। देखा तो धनीराम जी के अतिरिक्त और भी कई सज्जन खड़े हैं। धनीराम बोले, बहू जी, भाई रामनाथ की अकाल मृत्यु से हम लोगों को जितना दुख हुआ है वो हमारा दिल ही जानता है। अभी उनकी उम्र ही क्या थी, लेकिन भगवान की इच्छा। अब तो हमारा यही धर्म है कि ईश्वर पर भरोसा रखें और आगे के लिए कोई राह निकालें। काम ऐसा करना चाहिए कि घर की आबरू भी बनी रहे और भाई जी की आत्मा संतुष्ट भी हो। कुबेरदास ने सुशीला को कनखियों से देखते हुए कहा, मर्यादा बड़ी चीज है, उसकी रक्षा करना हमारा धर्म है, लेकिन कमली के बाहर पांव निकालना भी तो उचित नहीं। कितने रुपये हैं तेरे पास बहू? क्या कहा? कुछ नहीं। सुशीला बोली, घर में रुपये कहाँ हैं सेठ जी, जो थोड़े बहुत थे वो बीमारी में उठ गए। धनीराम, तो ये नई समस्या खड़ी हुई, ऐसी दशा में हमें क्या करना चाहिए? कुबेरदास, जैसे हो भोज तो करना ही पड़ेगा। हाँ, अपनी सामर्थ्य देखकर काम करना चाहिए। मैं कर्ज लेने को ना कहूँगा। हाँ, घर में जितने रुपयों का प्रबंध हो सके उसमें हमें कोई कसर न छोड़नी चाहिए। मृत जीव के साथ भी तो हमारा कुछ कर्तव्य है। अब तो वो फिर कभी ना आवेंगे, उससे सदैव के लिए नाता टूट रहा है, इसलिए सब कुछ हैसियत के मुताबिक होना चाहिए। ब्राह्मणों को तो भोज देना ही पड़ेगा, जिससे कि मर्यादा का निर्वाह हो। धनीराम, तो क्या तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है बहू जी? दो चार हजार भी नहीं? सुशीला, मैं आपसे सत्य कहती हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है। ऐसे समय क्या झूठ बोलूँगी?
धनीराम ने कुबेरदास की ओर अर्ध अविश्वास से देखकर कहा, तब तो ये मकान बेचना पड़ेगा। कुबेरदास, इसके सिवा और क्या हो सकता है? नाक काटना तो अच्छा नहीं। रामनाथ का कितना नाम था, बिरादरी के स्तंभ थे। यही इस समय एक उपाय है। दस हजार रुपये मेरे आते हैं, सूद बट्टा लगाकर कोई पंद्रह हजार रुपये मेरे हो जाएंगे, बाकी भोज में खर्च हो जाएगा। अगर कुछ बच रहा तो बाल बच्चों के काम आ जाएगा। धनीराम, आपके यहाँ कितने पर बंधक रखा था? कुबेरदास, दस हजार रुपये पर, रुपये सैकड़े सूद। धनीराम, मैंने तो कुछ कम सुना है। कुबेरदास, उसका तो रेहननामा रखा है, जबानी बातचीत थोड़ी ही है। मैं दो चार हजार के लिए झूठ नहीं बोलूँगा। धनीराम, नहीं नहीं, ये मैं कब कहता हूँ। तो तूने सुन लिया भाई, पंचों की सलाह है कि मकान बेच दिया जाए। सुशीला का छोटा भाई संतलाल भी इसी समय आ पहुंचा। ये अंतिम वाक्य उसके कानों में पड़े। बोल उठा, किस लिए मकान बेच दिया जाए? बिरादरी के भोज के लिए? बिरादरी तो खा पी कर रहा लेगी, इन अनाथों की रक्षा कैसे होगी? इनके भविष्य के लिए भी तो कुछ सोचना चाहिए। धनीराम ने कोप भरी आंखों से देखकर कहा, आपको इन मामलों में टांग अड़ाने का कोई अधिकार नहीं। केवल भविष्य की चिंता करने से काम नहीं चलता। मृतक का पीछा भी किसी तरह सुधरना ही पड़ता है। आपका क्या बिगड़ेगा? हंसी तो हमारी होगी। संसार में मर्यादा से प्रिय कोई वस्तु नहीं। मर्यादा के लिए प्राण तक दे देते हैं। जब वो मर्यादा ही न रही तो क्या रहा? अगर हमारी सलाह पूछो तो हम यही कहेंगे, आगे बाई का अख्तियार है, जैसा चाहे करे, पर हमसे कोई सरोकार न रहेगा। चलिए कुबेरदास जी, चलें। सुशीला ने भयभीत होकर कहा, भैया की बातों का विचार न कीजिए, इनकी तो ये आदत है। मैंने तो आपकी बात नहीं टाली, आप मेरे बड़े हैं, घर का हाल आपको मालूम है। मैं अपने स्वामी की आत्मा को दुखी करना नहीं चाहती, लेकिन जब उनके बच्चे ठोकरें खाएंगे तो क्या उनकी आत्मा दुखी ना होगी? बेटी का ब्याह करना है, लड़के को पढ़ाना लिखाना है। ब्राह्मणों को खिला दीजिए, लेकिन बिरादरी करने की मुझ में सामर्थ्य नहीं है। दोनों महानुभावों को जैसे थप्पड़ लगा। इतना बड़ा अधर्म, भला ऐसी बात भी जबान से निकाली जाती है? पंच लोग अपने मुंह में कालिख न लगने देंगे। दुनिया विधवा को ना हंसेगी, हंसी होगी पंचों की। ये जगह हंसाई वे कैसे सह सकते हैं? ऐसे घर के द्वार पर झांकना भी पाप है। सुशीला रोकर बोली, मैं अनाथ हूँ, नादान हूँ, मुझ पर क्रोध न कीजिए। आप लोग ही मुझे छोड़ देंगे तो मेरा कैसे निर्वाह होगा?
इतने में दो महाशय और आ विराजे, एक बहुत मोटे और दूसरे बहुत दुबले। नाम भी गुणों के अनुसार ही भीमचंद और दुर्बल दास। धनीराम ने संक्षेप में ये परिस्थिति उन्हें समझा दी। दुर्बल दास ने सहृदयता से कहा तो ऐसा क्यों नहीं करते कि हम लोग मिलकर कुछ रुपये दे दें? जब इसका लड़का सयाना हो जाएगा तो रुपये मिल ही जाएँगे। अगर ना भी मिले तो एक मित्र के लिए कुछ बल खा जाना कोई बड़ी बात नहीं। संत लाल ने प्रसन्न होकर कहा, इतनी दया आप करेंगे तो क्या पूछना। कुबेर दास त्योरी चढ़ाकर बोले, तुम तो बेसिर पैर की बातें करने लगे दुर्बल दास जी। इस वक्त के बाजार में किसके पास फालतू रुपये रखे हैं? भीमचंद, सो तो ठीक है, बाजार की ऐसी मंदी तो कभी नहीं देखी, पर निवाह तो करना ही चाहिए। कुबेरदास अकड़ गए। वो सुशीला के मकान पर दांत लगाए हुए थे। ऐसी बातों से उनके स्वार्थ में बाधा पड़ती थी। वो अपने रुपये अब वसूल करके छोड़ेंगे। भीमचंद ने उन्हें किसी तरह सचेत किया, लेकिन भोज तो देना ही पड़ेगा। उसे कर्तव्य का पालन न करना समाज की नाक काटना है। सुशीला ने दुर्बलदास में सहृदयता का आभास देखा। उनकी ओर दीन नेत्रों से देखकर बोली, मैं आप लोगों से बाहर थोड़े ही हूँ, आप लोग मालिक हैं, जैसा उचित समझें वैसा करें। दुर्बल दास, तेरे पास कुछ थोड़े बहुत गहने तो होंगे ही भाई। सुशीला बोली, हाँ गहने हैं, आधे तो बीमारी में बिक गए, आधे बचे हैं। सुशीला ने सारे गहने लाकर पंचों के सामने रख दिए, पर ये तो मुश्किल से तीन हजार में उठेंगे। दुर्बल दास ने पोटली को हाथ में तौलकर कहा, तीन हजार को कैसे जाएंगे, मैं साढ़े तीन हजार दिला दूंगा। भीमचंद ने फिर पोटली को तोलकर कहा, मेरी बोली चार हजार की है। कुबेरदास को मकान की बिक्री का प्रश्न छेड़ने का अवसर फिर मिला। चार हजार ही में क्या हुआ जाता है? बिरादरी का भोज है या दोष मिटाना है? बिरादरी में कम से कम दस हजार का खर्चा है, मकान तो निकालना ही पड़ेगा। संतलाल ने ओठ चबाकर कहा, मैं कहता हूँ आप लोग क्या इतने निर्दयी हैं? आप लोगों को अनाथ बालकों पर भी दया नहीं आती? क्या उन्हें रास्ते का भिखारी बनाकर छोड़ेंगे? लेकिन संतलाल की फरियाद पर किसी ने ध्यान न दिया। मकान की बातचीत अब नहीं टाली जा सकती थी। बाजार मंदा है, तीस हजार से बेसी नहीं मिल सकते। पंद्रह हजार तो कुबेरदास के हैं, पाँच हजार बचेंगे, चार हजार गहनों से आ जाएंगे। इस तरह नौ हजार में बड़ी किफ़ायत से ब्राह्मण भोज और बिरादरी भोज दोनों निपटा दिए जाएंगे।
सुशीला ने दोनों बालकों को सामने करके करबद्ध होकर कहा, पंचो, मेरे बच्चों का मुँह देखिए। मेरे घर में जो कुछ है वो आप सब ले लीजिए, लेकिन मकान छोड़ दीजिए। मुझे कहीं ठिकाना ना मिलेगा। मैं आपके पैरों पड़ती हूँ। इस समय मकान को ना बेचें। अब इसका क्या जवाब दिया जाए? पंच लोग तो खुद चाहते थे कि मकान न बेचना पड़े। उन्हें अनाथों से कोई दुश्मनी नहीं थी। किंतु बिरादरी का भोज और किस तरह किया जाए? अगर विधवा कम से कम पाँच हज़ार रुपये का जुगाड़ और कर दे तो मकान बच सकता है, पर वो ऐसा नहीं कर सकती तो मकान बेचने के सिवा और कोई उपाय नहीं। कुबेर ने अंत में कहा, देख भाई, बाजार की दशा इस समय खराब है। रुपये किसी से उधार नहीं मिल सकते। बाल बच्चों के भाग में लिखा होगा तो भगवान और किसी हीले से देगा। हीले रोजी बहाने मौत। बाल बच्चों की चिंता मत कर, भगवान जिसको जन्म देते हैं उसकी जीविका की जुगत पहले ही कर देते हैं। हम तो तुझे समझाकर हार गए, अब तू अब भी अपना हट ना छोड़ेगी तो हम तेरी बात भी न पूछेंगे। फिर यहाँ तेरा रहना मुश्किल हो जाएगा, शहर वाले तेरे पीछे पड़ जाएँगे। विधवा सुशीला अब और क्या करती? पंचों से लड़कर वो कैसे रह सकती थी? पानी में रहकर मगर से बैर कौन करे? घर में जाने के लिए उठी, पर वहीं मूर्छित होकर गिर पड़ी। अभी तक आशा संभाले हुई थी। बच्चों के पालन पोषण में वो अब अपना वैधव्य भूल सकती थी, पर अब तो अंधकार था चारों ओर। सेठ रामनाथ के मित्रों का उनके घर पर पूरा अधिकार था। मित्रों का अधिकार न हो तो किसका हो? स्त्री कौन होती है? जब वो इतनी मोटी सी बात नहीं समझती कि बिरादरी करना और धूमधाम से करना लाजमी बात है, तो उससे और कुछ कहना व्यर्थ है। गहने कौन खरीदे? भीमचंद चार हज़ार दाम लगा चुके थे, लेकिन अब उन्हें मालूम हुआ कि उनसे भूल हुई थी। दुर्बल दास ने तीन हज़ार लगाए थे, इसलिए सौदा इन्हीं के हाथ हुआ। इस बात पर भीमचंद और दुर्बल दास में तकरार भी हो गई, लेकिन भीमचंद को मुंह की खानी पड़ी। न्याय दुर्बल के पक्ष में था। धनीराम ने कटाक्ष किया, देखो दुर्बल दास, माल तो ले जाते हो, पर तीन हज़ार से बेसी का है। मैं नीति की हत्या न होने दूंगा। कुबेर दास बोले, आजी घर में ही है, कहीं बाहर तो नहीं गया। एक दिन मित्रों की दावत हो जाएगी। इस पर चारों महानुभाव हंसे। इस काम से फुर्सत पाकर अब मकान का प्रश्न उठा।
कुबेरदास तीस हज़ार देने पर तैयार थे, पर कानूनी कार्रवाई किए बिना संदेह की गुंजाइश थी। ये गुंजाइश क्यों कर रखी जाए? एक दलाल बुलाया गया। नाटा सा आदमी था, पोपला मुँह, कोई पचास की अवस्था। नाम था चोखे लाल। कुबेरदास ने कहा, चोखे लाल जी, हमारी तीस साल की दोस्ती है, आदमी क्या रत्न है। भीमचंद, देखो चोखेलाल, हमें यह मकान बेचना है, इसके लिए कोई अच्छा ग्राहक लाओ, तुम्हारी दलाली पक्की। कुबेरदास, बाज़ार का हाल अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी हमें ये देखना तो पड़ेगा कि रामनाथ के बाल बच्चों को टोटा ना हो। फिर कान में धीरे से बोले, तीस से आगे ना जाना। भीमचंद, देखिए कुबेरदास, ये अच्छी बात नहीं है। कुबेरदास, तो मैं क्या कह रहा हूँ, मैं तो यही कहता हूँ कि अच्छे दाम लगाना। चोखेलाल, आप लोगों को मुझसे ये कहने की ज़रूरत नहीं, मैं अपना धर्म समझता हूँ। रामनाथ जी मेरे मित्र थे, मुझे ये भी मालूम है कि इस मकान के बनवाने में एक लाख से एक पाई भी कम ना लगी थी, लेकिन बाजार के हाल का क्या आप लोगों से छिपा है? इस समय इसके पच्चीस हज़ार से बेसी नहीं मिल सकते। सुभीते से तो कोई ग्राहक से दस पाँच हज़ार और मिल जाएँगे, लेकिन इस समय तो कोई ग्राहक भी मुश्किल से मिलेंगे। लो दही और लाओ दही की बात है। धनीराम, पच्चीस हज़ार रुपये तो बहुत कम है भाई, ना सही तीस हज़ार रुपये तो करा दो। चोखेलाल, तीस किया, मैं तो चालीस करा दूं, पर कोई ग्राहक तो मिले। आप लोग कहते हैं तो मैं तीस हज़ार रुपये की बातचीत करूंगा। धनीराम, जब वो तीस हज़ार में ही देना है तो कुबेरदास ही क्यों ना ले लें, इतना सस्ता माल दूसरों को क्यों दिया जाए? कुबेरदास, आप सब लोगों की राय हो तो ऐसा कर लिया जाए। धनीराम ने हाँ में कहकर हामी भरी। भीमचंद मन में ऐंठ कर रह गए। ये सौदा भी पक्का हो गया। आज ही वकील ने बैनामा लिखा, तुरंत तो रजिस्ट्री भी हो गई। सुशीला के सामने बैनामा लाया गया तो उसने एक ठंडी सांस ली और सजल नेत्रों से उस पर हस्ताक्षर कर दिए। अब उसे उसके सिवा और कहीं शरण नहीं है। बेवफा मित्र की भांति ये घर भी सुख के दिनों में साथ देकर दुख के दिनों में उसका साथ छोड़ रहा है। पंच लोग सुशीला के आंगन में बैठे बिरादरी के रुक्के लिख रहे हैं और अनाथ विधवा ऊपर झरोखे पर बैठी भाग्य को रो रही है। इधर रुक्का तैयार हुआ, उधर विधवा की आंखों से आंसू की बूंदें निकलकर रुक्के पर गिर पड़ी। धनीराम ने ऊपर देखकर कहा, पानी का छींटा कहाँ से आया? संतलाल, बाई बैठी रो रही है, उसने रुक्के पर अपने रक्त के आंसुओं की मोहर लगा दी है। धनीराम ऊंचे स्वर में, अरे तो तू क्यों रो रही है बाई, ये रोने का समय नहीं है।
अरे तुझे तो प्रसन्न होना चाहिए कि पंचलोग तेरे घर में आज ये शुभ कार्य करने के लिए जमा हैं। जिस पति के साथ तूने इतने दिनों भोग विलास किया, उसी का पीछा सुधरने में तू दुख मनाती है। बिरादरी में रुका फिरा, इधर तीन चार दिन पंचों ने भोजन की तैयारियों में बिताए। घी धनीराम जी की आड़त से आया, मैदा चीनी की आड़त भी उन्हीं की थी। पांचवें दिन प्रातःकाल ब्रह्मा भोज हुआ। संध्या समय बिरादरी का जो नार सुशीला के द्वार पर बग्घियों और मोटरों की कतारें खड़ी थीं। भीतर मेहमानों की पंगतें थीं। आंगन, बैठक, दालान, बरोठा, ऊपर की छत, नीचे ऊपर मेहमानों से भरा हुआ था। लोग भोजन करते थे और पंचों को सराहते थे। खर्च तो सभी करते हैं, पर इंतजाम का सलीका किसी किसी को आता है। ऐसे स्वादिष्ट पदार्थ बहुत कम खाने में आते हैं। सेठ चंपाराम के भोज के बाद ऐसा भोज रामनाथ जी का हुआ। अमृतियाँ कैसी कुरकुरी हैं, रसगुल्ले मेवों से भरे हैं, सारा श्रेय पंचों को है। धनीराम ने नम्रता से कहा, आप भाइयों की दया है जो ऐसा कहते हो। रामनाथ से भाईचारे का व्यवहार था, हम ना करते तो कौन करता। चार दिन से सोना नसीब ना हुआ। आप धन्य हैं, मित्र हों तो ऐसे हों। मेहमान लोग बखान बखान कर माल उड़ा रहे थे और उधर कोठरी में बैठी हुई सुशीला सोच रही थी, संसार में ऐसे स्वार्थी लोग हैं, सारा संसार स्वार्थमय हो गया है। सब पेटों पर हाथ फेर फेर कर भोजन कर रहे हैं, कोई इतना भी नहीं पूछता कि अनाथों के लिए कुछ बचा या नहीं। एक महीना गुजर गया। सुशीला को एक एक पैसे की तंगी हो रही थी। नकद था ही नहीं, गहने निकल ही गए थे। अब थोड़े से बर्तन बच रहे थे। उधर छोटे छोटे बहुत से बिल चुकाने थे, कुछ रुपये डॉक्टर के, कुछ दर्जी के, कुछ बनियों के। सुशीला को ये रकमें घर का बचा खुचा सामान बेचकर चुकानी पड़ी और महीना पूरा होते होते उसके पास कुछ भी ना बचा। बेचारा संतलाल एक दुकान पर मुनीम था। कभी कभी वो आकर एक आध रुपया दे देता। लड़के अवस्था को समझते थे, माँ को छेड़ते ना थे, पर मकान के सामने से कोई खोचे वाला निकल जाता और वो दूसरे लड़कों को फल या मिठाई खाते देखते तो उनके मुंह में पानी भरकर आंखों में भर जाता था। ऐसी ललचाई हुई आंखों से ताकते कि दया आ जाती। वही बच्चे जो थोड़े दिन पहले मेवे मिठाई की ओर ताकते बिना थे, अब एक एक पैसे की चीज को तरसते थे। वही सज्जन जिन्होंने बिरादरी का भोज करवाया था, अब घर के सामने से निकल जाते पर कोई झांकता ना था।
शाम हो गई थी, सुशीला चूल्हा जलाए रोटियाँ सेंक रही थी और दोनों बालक चूल्हे के पास रोटियों को अपनी क्षुधित नेत्रों से देख रहे थे। चूल्हे के दूसरे ऐले पर दाल थी, दाल के पकने का इंतज़ार था। लड़की ग्यारह साल की थी, लड़का आठ साल का। मोहन अधीर होकर बोला, अम्मा, मुझे सूखी रोटियाँ ही दे दो, बड़ी भूख लगी है। सुशीला, अभी दाल कच्ची है। रेवती, मेरे पास एक पैसा है, मैं उसका दही लिए आती हूँ। सुशीला, तूने पैसा कहाँ से पाया? रेवती, मुझे कल अपनी गुड़ियों की पिटारी में मिल गया था। सुशीला, लेकिन जल्दी आना। रेवती दौड़कर बाहर गई और थोड़ी देर में एक पत्ते पर जरा सा दही ले आई। माँ ने रोटी सेंक कर दे दी, दही से खाने लगा। आम लड़कों की भांति वो भी स्वार्थी था, बहन से पूछा भी नहीं। सुशीला ने कड़ी आँखों से कहा, बहन को भी दे दे, अकेला ही खा जाएगा। मोहन लज्जित हो गया, उसकी आँखें डबडबा आईं। रेवती बोली, नहीं अम्मा, मिला ही कितना है, तुम खाओ मोहन, तुम्हें जल्दी नींद आती है, मैं तो दाल पक जाएगी तो खा लूँगी। उसी वक्त तो दो आदमियों ने आवाज़ दी। रेवती ने बाहर जाकर पूछा, ये सेठ कुबेरदास के आदमी थे, मकान खाली कराने आए थे। क्रोध से सुशीला की आँखें लाल हो गईं। बरोठे में आकर कहा, अभी मेरे पति को पीछे हुए महीना भी नहीं हुआ, मकान खाली कराने की धुन सवार हो गई। मेरा पचास हज़ार का घर तीस हज़ार में ले लिया, पाँच हज़ार सूद के उड़ाए, फिर भी तस्कीन नहीं होती। कह दो मैं अभी खाली नहीं करूँगी। मुनीम ने नम्रता से कहा, बाई जी, मेरा क्या अख्तियार है, मैं तो केवल संदेशिया हूँ। जब चीज़ दूसरे की हो गई तो आपको छोड़नी ही पड़ेगी, झंझट करने से क्या फ़ायदा। सुशीला भी समझ गई, ठीक ही कहता है, गाय हत्या के बल कई दिन खेत चरेगी। नरम होकर बोली, सेठ जी से कहो मुझे दस पाँच दिन की मोहलत दें। लेकिन नहीं, उनसे कुछ मत कहो, क्यों दस पाँच दिन के लिए किसी का एहसान लूँ? मेरे भाग्य में इस घर में रहना लिखा होता तो निकलना ही क्यों होता? मुनीम ने कहा, तो कल सवेरे तक खाली हो जाएगा। सुशीला, हाँ हाँ, कहती तो हूँ, लेकिन सवेरे तक क्यों, मैं अभी खाली किए देती हूँ। मेरे पास कौन सा बड़ा सामान है? तुम्हारे सेठ जी का रात भर का किराया मारा जाएगा, जाकर ताला वाला लाओ या फिर लाए हो। मुनीम, ऐसी क्या जल्दी है बाई, कल सावधानी से खाली कर दीजिएगा। सुशीला, कल का झगड़ा क्यों रखूं? मुनीम जी, आप जाइए, ताला लाकर डाल दीजिए। यह कहती हुई सुशीला अंदर गई, बच्चों को भोजन कराया, एक रोटी आप किसी तरह निगली, बर्तन धोए, फिर एक इक्का मंगवाकर उस पर अपना मुख्तसर सा सामान लादा और भारी हृदय से उस घर से हमेशा के लिए विदा हो गई।
जिस वक्त ये घर बनवाया था, मन में कितनी उमंगें थीं। इसके प्रवेश में कई हजार ब्राह्मणों का भोज हुआ था। सुशीला को इतनी दौड़ धूप करनी पड़ी थी कि वो महीने भर बीमार रही थी। इसी घर में उसके दो लड़के मरे थे, यहीं उसका पति मरा था। मरने वालों की स्मृतियों ने उसकी एक एक ईंट को पवित्र कर दिया था। उसने रात एक पड़ोसी के घर में काटी और दूसरे दिन दस रुपये महीने पर एक गली में दूसरा मकान ले लिया। इस नए कमरे में इन अनाथों ने तीन महीने जिस कष्ट से काटे, वो समझने वाले ही समझ सकते हैं। भला हो बेचारे संतलाल का, वो दस पाँच रुपये से मदद कर दिया करता था। अगर सुशीला दरिद्र घर की होती तो पिसाई करती, कपड़े सीती, किसी के घर में टहल करती, पर जिन कामों को बिरादरी नीचा समझती है उनका सहारा कैसे लेती? नहीं तो लोग कहते, ये सेठ रामनाथ की स्त्री है, उस नाम की भी तो लाज रखनी थी। समाज के चक्रव्यूह से किसी तरह तो छुटकारा नहीं होता। लड़की के दो एक गहने बच रहे थे, वो भी बिक गए। जब रोटियों ही के लाले थे तो घर का किराया कहाँ से आता? तीन महीने बाद घर का मालिक, जो उसी बिरादरी का एक प्रतिष्ठित व्यक्ति था, जिसने मृतक भोज में खूब बढ़ बढ़कर हाथ मारे थे, अधीर हो उठा। बेचारा कितना धैर्य रखता। तीस रुपये का मामला है, रुपये आठ आने की बात नहीं है, इतनी बड़ी रकम नहीं छोड़ी जाती। आखिर एक दिन सेठ जी ने आकर लाल लाल आंखें करके कहा, अगर तू किराया नहीं दे सकती तो घर खाली कर दे। मैंने बिरादरी के नाते इतनी मुरौवत की, अब किसी तरह काम नहीं चल सकता। सुशीला बोली, सेठ जी, मेरे पास रुपये होते तो सबसे पहले आपका किराया देती, तब पानी पीती। आपने इतनी मुरौवत की, इसके लिए मेरा सिर आपके चरणों पर है, लेकिन अभी मैं बिल्कुल खाली हाथ हूँ। यह समझ लीजिए कि एक भाई के बाल बच्चों की परवरिश कर रहे हैं, और क्या कहूँ। सेठ, चल चल, इस तरह की बातें बहुत सुन चुका। बिरादरी का आदमी है तो उसे चूस लो। कोई मुसलमान होता तो उसे चुपके से महीने महीने दे देती, नहीं तो उसने निकाल बाहर किया होता। मैं बिरादरी का हूँ, इसलिए मुझे किराया देने की दरकार नहीं, मुझे मांगना ही नहीं चाहिए, यही तो बिरादरी के साथ करना चाहिए। इसी समय रेवती भी आकर खड़ी हो गई। सेठ जी ने उसे सिर से पांव तक देखा और तब किसी कारण से बोले, अच्छा, ये लड़की तो सयानी हो गई, कहीं इसकी सगाई की बातचीत नहीं की? रेवती तुरंत भाग गई। सुशीला ने इन शब्दों में आत्मीयता की झलक पाकर पुलकित कंठ से कहा, अभी तो कहीं बातचीत नहीं हुई सेठ जी, घर का किराया तक तो अदा नहीं कर सकती, सगाई क्या करूंगी, फिर अभी छोटी भी तो है।
सेठ जी ने तुरंत शास्त्रों का आधार दिया। कन्याओं की विवाह की यही अवस्था है। धर्म को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। किराए की कोई बात नहीं है। हमें क्या मालूम था कि सेठ रामनाथ के परिवार की यह दशा है। सुशीला तो आपकी निगाह में कोई अच्छा घर है तो बताइए। ये तो आप जानते ही हैं, मेरे पास लेने देने को कुछ नहीं है। सेठ जी, लेने देने का कोई झगड़ा नहीं होगा। बाई जी, ऐसा घर है कि लड़की आजीवन सुखी रहेगी। लड़का भी उसके साथ रह सकता है। कुल का सच्चा, हर तरह से संपन्न परिवार है। हाँ वो दोहाजू है। सुशीला, उम्र अच्छी होनी चाहिए। दोहाजू होने से क्या होता है? सेठ जी, उम्र भी कुछ ज़्यादा नहीं, अभी चालीसवां ही साल है, पर देखने में अच्छा हष्ट पुष्ट है। मर्द की उम्र उसका भोजन है। बस ये समझ लो कि परिवार का उद्धार हो जाएगा। सुशीला ने अनिच्छा के भाव से कहा अच्छा मैं सोचकर जवाब दूँगी, एक बार मुझे दिखा देना। झाबरमल, जो कि सेठ जी का नाम था, दिखाने को कहीं नहीं जाना है बाई, वो तो तेरे सामने ही खड़ा है। सुशीला ने घृणापूर्ण नेत्रों से उसकी ओर देखा। इस पचास साल के बुढ़े की ये हवस, छाती का मांस लटक कर नाभि तक आ पहुँचा है, फिर भी विवाह की धुन सवार है। यह दुष्ट समझता है कि प्रलोभनों में पड़कर मैं अपनी लड़की उसके गले बाँध दूँगी। वो अपनी बेटी को आजीवन कुंवारी रखेगी, पर ऐसे मृतक से विवाह करके उसका जीवन नष्ट न करेगी। पर उसने अपने क्रोध को शांत किया। समय का फेर है, नहीं तो ऐसों को उससे ऐसा प्रस्ताव करने का साहस ही क्यों होता। बोली, आपकी इस कृपा के लिए आपको धन्यवाद देती हूँ सेठ जी, पर मैं कन्या का विवाह आपसे नहीं कर सकती। झाबरमल, तो और क्या तू समझती है कि तेरी कन्या के लिए बिरादरी में कोई कुमार मिल जाएगा? सुशीला, मेरी लड़की कुंवारी रहेगी। झाबरमल, और रामनाथ जी के नाम को कलंकित करेगी। सुशीला, तुम्हें मुझसे ऐसी बातें करते लाज नहीं आती? नाम के लिए घर खोया, संपत्ति खोई, पर कन्या कुएँ में नहीं डुबो सकती। झाबरमल, तो मेरा किराया दे दे। सुशीला, अभी मेरे पास रुपये नहीं हैं। झाबरमल ने भीतर घुसकर गृहस्थी की एक एक वस्तु निकालकर गली में फेंक दी। घड़ा फूट गया, मटके टूट गए, संदूक के कपड़े बिखर गए। सुशीला खड़ी अपने अदिन की ये क्रूर क्रीड़ा देखती रही। घर का यूँ विध्वंस करके झाबरमल ने घर में ताला डाल दिया और अदालत से रुपये वसूल करने की धमकी देकर चले गए। बड़ों के पास धन होता है, छोटों के पास हृदय होता है। धन से बड़े बड़े व्यापार होते हैं, बड़े बड़े महल बनते हैं, नौकर चाकर होते हैं, सवारी शिकारी होती है, हृदय से संवेदना होती है, आँसू निकलते हैं।
उसी मकान से मिली हुई एक साग भाजी बेचने वाली खटकिन की दुकान थी। वृद्धा विधवा निपूती स्त्री थी, बाहर से आग भीतर से पानी। झाबरमल को सैकड़ों सुनाई और सुशीला की एक एक चीज उठाकर अपने घर में ले गई। मेरे घर में रहो बहू, मुरौबत में आ गई, नहीं तो उसकी मूछें उखाड़ लेती। मौत तो सिर पर नाच रही है, आगे नाथ न पीछे पगहा और धन के पीछे मरा जाता है, जाने छाती पर लाद कर ले जाएगा। तुम चलो मेरे घर में रहो, मेरे यहाँ किसी बात का खटका नहीं, बस मैं अकेली हूँ, एक टुकड़ा मुझे भी दे देना। सुशीला ने डरते डरते कहा, माता मेरे पास सेर भर आटे के सिवा और कुछ नहीं है, मैं तुम्हें किराया कहाँ से दूंगी? बुढ़िया ने कहा, मैं झाबरमल नहीं हूँ बहू, न कुबेर दास हूँ। मैं तो समझती हूँ जिंदगी में सुख भी है दुख भी है। सुख में इतराओ मत, दुख में घबराओ मत। तुम ही से चार पैसे कमाकर अपना पेट पालती हूँ। तुम्हें उस दिन भी देखा था जब तुम महल में रहती थी, आज भी देख रही हूँ जब तुम अनाथ हो। जो मिजाज तब था वही अब है। मेरे धन्य भाग्य कि तुम मेरे घर में आओ। मेरी आंखें फूटी हैं जो तुमसे किराया मांगने जाऊंगी। इन सांत्वना से भरे हुए सरल शब्दों ने सुशीला के हृदय का बोझ हल्का कर दिया। उसने देखा, सच्ची सज्जनता भी दरिद्रों और नीचों के पास रहती है, बड़ों की दया भी होती है, अहंकार का दूसरा रूप। इस खटकन के साथ रहते हुए सुशीला को छह महीने हो गए थे। सुशीला का उससे दिनों दिन स्नेह बढ़ता जाता था। वो जो कुछ पाती लाकर सुशीला के हाथ में रख देती। दोनों बालक उसकी दो आंखें थे। मजाल न थी कि पड़ोस का कोई आदमी उन्हें कड़ी आंखों से देख ले। बुढ़िया दुनिया सिर पर उठा लेती। संतलाल हर महीने कुछ ना कुछ दे दिया करता था, इससे दाल रोटी चल जाती थी। कार्तिक का महीना था, ज्वर का प्रकोप हो रहा था। मोहन एक दिन खेलता कूदता बीमार पड़ गया और तीन दिन तक अचेत पड़ा रहा। ज्वर इतने जोर का था कि पास खड़े रहने से लपट सी निकलती थी। बुढ़िया ओझे सयानों के पास दौड़ती फिरती थी, पर ज्वर उतरने का नाम न लेता था। सुशीला को भय हो रहा था, ये टाइफाइड है, इससे उसके प्राण सूख रहे थे। चौथे दिन उसने रेवती से कहा, बेटी तूने बड़े पंच जी का घर देखा तो है, जाकर उनसे कहे भैया बीमार हैं, कोई डॉक्टर भेज दें। रेवती को कहने भर की देर थी, दौड़ती हुई सेठ कुबेर दास के पास गई। कुबेर दास बोले, डॉक्टर की फीस सोलह रुपये है, तेरी माँ दे देगी।
रेवती ने निराश होकर कहा, अम्मा के पास रुपये कहाँ हैं? कुबेर दास तो फिर किस मुँह से मेरे डॉक्टर को बुलाती है? तेरा मामा कहाँ है? उनसे जाकर कहे, सेवा समिति से कोई डॉक्टर बुला ले आए, नहीं तो खैराती अस्पताल में क्यों लड़के को लेकर नहीं जाती? या अभी वही पुरानी बू समाई हुई है? कैसी मूर्ख स्त्री है, घर में टका नहीं और डॉक्टर का हुक्म लगा दिया। समझती होगी, फीस पंच जी दे देंगे। पंच जी फीस क्यों दें? बिरादरी का धन कर्म कार्य के लिए है, यूँ उड़ाने के लिए नहीं। रेवती माँ के पास लौटी, पर जो कुछ सुना था वो उससे कह न सकी। घाव पर नमक क्यों छिड़के? बहाना कर दिया, बड़े पंच जी कहीं गए हैं। सुशीला तो मुनीम से क्यों नहीं कहा? यहाँ क्या कोई मिठाई खाया जाता है जो दौड़ी चली आई? इसी वक्त संतलाल एक वैद्य जी को लेकर आ पहुँचा। वैद्य भी एक दिन आकर दूसरे दिन न लौटा। सेवा समिति के डॉक्टर भी दो दिन बड़ी मिन्नतों से आए, फिर उन्हें भी अवकाश न रहा और मोहन की दशा दिनों दिन बिगड़ती जाती थी। महीना बीत गया, पर ज्वर ऐसा चढ़ा कि एक क्षण के लिए भी न उतरा। उसका चेहरा इतना सूख गया था कि देखकर दया आती थी, न कुछ बोलता न कहता, यहाँ तक कि करवट भी न लेता था। पड़े पड़े देह की खाल फट गई, सिर के बाल गिर गए, हाथ पांव लकड़ी हो गए। संतलाल काम से छुट्टी पाता तो आ जाता, पर इससे क्या होता है, तीमारदारी दवा तो नहीं है। एक दिन संध्या समय उसके हाथ ठंडे हो गए। माता के प्राण पहले ही सूखे हुए थे। ये हाल देखकर रोने पीटने लगी। मिन्नतें तो बहुतेरी हो चुकी थीं। रोती हुई मोहन की खाट के साथ फेरे करके हाथ बांधकर बोली, भगवान, यही मेरे जन्म की कमाई है। अपना सर्वस्व खोकर भी मैं बालक को छाती से लगाए हुए संतुष्ट थी, लेकिन ये चोट ना सही जाएगी। तुम इसे अच्छा कर दो, इसके बदले मुझे उठा लो। बस मैं यही दया चाहती हूँ, दया मैं। संसार के रहस्य को कौन समझ सकता है? क्या हम में से बहुतों को ये अनुभव नहीं कि जिस दिन हमने बेईमानी करके कुछ रकम उड़ाई, उसी दिन उस रकम का दुगना नुकसान हो गया? सुशीला को उसी दिन रात को ज्वर आ गया और उसी दिन मोहन का ज्वर उतर गया। बच्चे की सेवा में आधी तो वैसे भी रह गई थी, इस बीमारी ने ऐसा पकड़ा कि फिर न छोड़ा। मालूम नहीं देवता बैठे सुन रहे थे क्या, उसकी याचना अक्षरशः पूरी हुई। पंद्रहवें दिन मोहन चारपाई से उठकर माँ के पास आया। उसकी छाती पर सिर रखकर रोने लगा। माता ने उसके गले में बाहें डालकर उसे छाती से लगा लिया और बोली, क्यों रोते हो बेटा, मैं अच्छी हो जाऊंगी। अब मुझे क्या चिंता, भगवान पालने वाले हैं, वही तुम्हारे रक्षक हैं, वही तुम्हारे पिता हैं।
अब मैं सब तरफ़ से निश्चिंत हूँ, अब जल्दी ही अच्छी हो जाऊँगी। मोहन बोला, जिया तो कहती है, अम्मा अब अच्छी ना होंगी। सुशीला ने बालक का चुम्बन लेकर कहा, जिया पगली है, उसे कहने दो, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं ना जाऊँगी, मैं सदा तुम्हारे साथ रहूँगी। हाँ, जिस दिन तुम कोई अपराध करोगे, किसी की कोई चीज़ उठा लोगे, उसी दिन मैं मर जाऊँगी। मोहन ने प्रसन्न होकर कहा तो तुम मेरे पास से कभी नहीं जाओगी माँ? सुशीला ने कहा, कभी नहीं बेटा, कभी नहीं। उसी रात को दुख और विपत्ति की मारी हुई ये अनाथ विधवा दोनों अनाथ बालकों को छोड़कर दुनिया से सिदार गई। इस घटना को तीन साल हो गए हैं। मोहन और रेवती दोनों उसी वृद्धा के पास रहते हैं। बुढ़िया माँ तो नहीं है, लेकिन माँ से बढ़कर है। रोज मोहन को रात की रखी रोटियाँ खिलाकर गुरुजी की पाठशाला में पहुँचा आती है। छुट्टी के समय जाकर लेवा लाती है। रेवती का अब चौदहवां साल है। वो घर का सारा काम पीसना, कूटना, चौका, बर्तन, झाड़ू बुहारू करती है। बुढ़िया सौदा बेचने चली जाती है तो वो दुकान पर भी आ बैठती है। एक दिन बड़े पंच सेठ कुबेरदास ने उसे बुला भेजा और बोले, तुझे दुकान पर बैठते शर्म नहीं आती? सारी बिरादरी की नाक कटा रही है। खबरदार जो कल से दुकान पर बैठी। मैंने तेरे पाड़ी ग्रहण के लिए झावरमल जी को पक्का कर लिया है। सेठानी ने समर्थन किया, तू अब सयानी हुई बेटी, अब तेरा इस तरह बैठना अच्छा नहीं। लोग तरह तरह की बातें करते हैं। सेठ झावरमल तो राजी भी न होते थे। हमने बहुत तो कह सुनकर राजी किया है। बस समझ ले कि रानी हो जाएगी। लाखों की संपत्ति है लाखों की। तेरे धन्य भाग कि ऐसा वर मिला। तेरा भाई छोटा है, उसकी भी कोई दुकान करा दी जाएगी। सेठ बिरादरी की कितनी बदनामी है, सेठानी है ही। रेवती ने लज्जित होकर कहा, मैं क्या जानूं, आप मामा से कहें। सेठ, वो कौन होता है? टके पर मुनीमी करता है, उससे मैं क्या पूछूँ? मैं बिरादरी का पंच हूँ, मुझे अधिकार है, जिस काम से बिरादरी का कल्याण देखूँ वही करूँ। मैंने और पंचों ने राय ली है, सब मुझसे सहमत हैं। अगर तू यूँ नहीं मानेगी तो हम अदालती कार्रवाई करेंगे। ये कहते हुए उन्होंने बीस रुपये के नोट रेवती की तरफ़ फेंक दिए। रेवती ने उठाकर वहीं पुर्जे पुर्जे कर डाले और तमतमाए हुए मुख से बोली, बिरादरी ने तब हम लोगों की बात न पूछी जब हम रोटियों को मोहताज थे। मेरी माता मर गई, कोई झांकने तक न आया। मेरा भाई बीमार हुआ, किसी ने खबर न ली। ऐसी बिरादरी की मुझे परवाह नहीं। रेवती चली गई तो झावरमल कोठरी से निकल आए, चेहरा उदास था।
सेठानी ने कहा, लड़की बड़ी घमंडन है, आँख का पानी मर गया है। झावरमल, बीस रुपये खराब हो गए, ऐसे फाड़े कि जुड़ भी नहीं सकते। कुबेर दास, तुम घबराओ नहीं, मैं इसे अदालत से ठीक करूँगा। जाएगी कहाँ? झावरमल, अब तो आपका ही भरोसा है। बिरादरी के बड़े पंच की बात कहीं मिथ्या हो सकती है। रेवती नाबालिग थी माता पिता नहीं थे। ऐसी दशा में पंचों का उस पर पूरा अधिकार था। वो बिरादरी के दबाव में नहीं रहना चाहती थी। कानून बिरादरी के अधिकार की उपेक्षा नहीं कर सकता। संतलाल ने ये माजरा सुना तो दांत पीसकर बोले, न जाने भगवान इस बिरादरी का अंत कब करेंगे। रेवती, क्या बिरादरी मुझे ज़बरदस्ती अपने अधिकार में ले सकती है? संतलाल हाँ बेटी, धानिकों के हाथ में तो कानून भी है। रेवती, मैं कह दूँगी कि मुझे उनके पास नहीं रहना। संतलाल, तेरे कहने से क्या होगा? तेरे भाग्य में यही लिखा था तो किसका बस है? मैं जाता हूँ बड़े पंच के पास। रेवती, नहीं मामा जी, तुम कहीं ना जाओ। जब भाग्य ही का भरोसा है तो जो कुछ भाग्य में लिखा होगा वही होगा। रात तो रेवती ने घर में काटी बार बार निंद्रा मग्न भाई को गले लगाती। यह अनाथ अकेला कैसे रहेगा? ये सोचकर उसका मन कातर हो जाता। पर झावरमल की सूरत याद करके उसका संकल्प दृढ़ हो जाता। प्रातःकाल रेवती गंगा स्नान करने गई। ये इधर कई महीनों से उसका नित्य का नियम था। आज जरा अंधेरा था, पर यह कोई संदेह की बात न थी। संदेह तब हुआ जब आठ बज गए और वो लौट कर न आई। तीसरे पहर सारी बिरादरी में खबर फैल गई। सेठ रामनाथ की कन्या गंगा में डूब गई, उसकी लाश पाई गई। कुबेर दास ने कहा, चलो अच्छा हुआ, बिरादरी की बदनामी तो न होगी। झावरमल ने दुखी मन से कहा, मेरे लिए अब कोई उपाय कीजिए। उधर मोहन सिर पीट पीट कर रो रहा था और बुढ़िया उसे गोद में लिए समझा रही थी कि बेटा, उस देवी के लिए क्यों रोते हो? ज़िंदगी में उसके दुख ही दुख थे, अब वो अपनी माँ की गोद में आराम कर रही है। तो दोस्तों, ये कहानी थी मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखी, जिसका नाम था मृतक भोज। कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। कहानी को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, जिससे कि ऐसी ही सुंदर मनोहर कहानियाँ आप लोगों को मिलती रहें। मिलते हैं अगली किसी नई कहानी में।